नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बात करूंगी Devuthani ekadshi की। Devuthani ekadshi को देव प्रबोधिनी एकादशी भी कहा जाता है, देवोत्थान एकादशी भी कहा जाता है। देव प्रबोधिनी एकादशी कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को कहा जाता है, जिस दिन तुलसी विवाह किया जाता है। ये 14 नवंबर 2021 रविवार को है। तो शालिग्राम जी से तुलसी जी का विवाह किया जाता है उस दिन। कहते हैं इस दिन विष्णु भगवान जो है वो अपने शयन से जागृत होते हैं, यानी कि 4 महीने जब वो शयन करते हैं और पृथ्वी पर विराजते हैं जल में इन दिनों में। तो अब जब जागते हैं वो वो ये देवउठनी एकादशी होती है जिस दिन वो जागृत होते हैं और उसी दिन तुलसी जी से उनका विवाह किया जाता है। कहते हैं विष्णु भगवान जब जागते हैं तो सबसे पहले वो किसे देखना पसंद करते हैं? वो माता तुलसी को सबसे पहले उनके दर्शन करना पसंद करते हैं, उनको सबसे पहले देखना चाहते हैं। तो इसीलिए उसी दिन को माँ तुलसी का विवाह किया जाता है और भगवान विष्णु जो शालिग्राम के रूप में होते हैं, शालिग्राम के नाम से और शालिग्राम के रूप में होते हैं विष्णु भगवान, उस दिन तुलसी जी से विवाह किया जाता है। चूँकि विष्णु भगवान का विवाह माँ लक्ष्मी से हुआ है, लेकिन लक्ष्मी जी का दूसरा स्वरूप ही माँ तुलसी है, जिससे उनका विवाह उस दिन किया जाता है। तो तुलसी विवाह जब किया जाता है तो हमारे बेटे बेटियां जो अविवाहित हैं वो उस दिन बहुत सारे उपाय करते हैं। विष्णु भगवान के, गुरु के उपाय भी उस दिन हो जाते हैं, माँ तुलसी के भी उपाय उस दिन होते हैं। विवाह में जितनी भी अड़चने रुकावटें होती हैं वो सारी, बहुत सारे इतने उपाय हैं करने के कि उनको करने से शीघ्र विवाह के योग बनते हैं, सुंदर विवाह के योग बनते हैं, मन चाहे वर या वधू के उपाय के योग बनते हैं। तो आप उस दिन अगर विवाह करते हैं, तुलसी जी का और शालिग्राम जी का विवाह करते हैं, तो सबसे पहले तो कुछ ध्यान देने योग्य बातें होती हैं जिनको आपको हमेशा ध्यान में रखना चाहिए। हर तुलसी विवाह पर ही ध्यान में रखें तो ज़्यादा अच्छा है। जैसे कि माँ तुलसी जहाँ हो, एक तो जब भी आप विवाह करें माँ तुलसी का तो आपका गमला कहीं भी रखा हुआ हो, माने कोने में रखा हुआ है, छत पर रखा हुआ है, जिस जगह पर भी रखा हुआ है, एक साइड में रखते हैं, लगभग बीच में तो नहीं रखे जाते तुलसी के पौधे गमलों में और ना लगाई जाती है, साइड में रखे होते हैं। तो जब भी आप जिस दिन विवाह करें उस दिन तुलसी जी को बीच सेंटर में, छत पर है तो बीच सेंटर में ला के रख लें। और अगर आपके आंगन में रखी हुई है तुलसी जी एक कोने में, तब भी उनको बीच सेंटर में ले आएँ आप गमले को उठा के एक बार, क्योंकि तुलसी जी के चारों तरफ बैठ के पूजा की जाती है, पूरे परिवार के लोग बैठते हैं, पूरे परिवार सहित पूजा होती है, बहुत सारी सामग्री रखी जाती है आसपास। कई बहुत सारे लोग पंडित जी को भी बुलाते हैं विवाह करवाने के लिए, तो जगह स्पेस जो होता है वो काफ़ी खुला होना चाहिए उस वक्त तुलसी जी का, जिसके पास बैठ के विवाह किया जा सके। और एक आप तुलसी जी को पूरी सजावट करते हैं, मुझे लगता है बहुत सारे लोग बहुत तरीके से सजावट करते हैं, इतने तरीके से कि बहुत लोग कर नहीं पाते उतनी सजावट, लेकिन एक छोटी सी चीज़ का बहुत ध्यान रखें आप। उतनी सी सजावट तो माँ तुलसी की जब वो विवाह हो रहा है तो उतना तो उनका ध्यान रखें। एक तो माँ तुलसी को लाल चुनरी ज़रूर अर्पित करें, सुंदर हो कोई किनारी वाली, गोटे किनारी वाली, और एक उनको बिंदी ज़रूर लगा दें और एक चूड़ियाँ ज़रूर पहना दें। ये तीन चीज़ तो सुहाग की जो होती हैं, आप और कुछ कर पाएँ ना कर पाएँ, लेकिन ये तीन चीज़ों का बहुत ध्यान रखें। ये तीन चीज़ें माँ तुलसी को ज़रूर उस दिन पहना दें, अर्पित नहीं कर दें, पहना दें उनको उस दिन, ये तीन चीज़ें तो। और गमले को भी सुंदर सा साफ़ सुथरा, साफ़ सुथरी जगह पर लाल गेरू रंग से रंग के उसको सुंदर सा बना लें। बाकी सजावट देखिए समय समय पर आपको वैसे जब तक चौदह नवंबर आएगा तब तक मैं आपको बताती रहूँगी कि क्या सजावटें होनी चाहिए, लेकिन ये कुछ चीज़ें हैं जो बहुत साधारण सी हैं जिसका आपको बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए। और इस चीज़ का ध्यान रखते हुए माँ तुलसी के विवाह की तैयारी आपको करनी चाहिए। और इसके साथ ही माँ तुलसी के विवाह में बेटियाँ जो अविवाहित हैं वो तो वो उपाय बहुत सारे मैं बताऊंगी, जैसे जैसे आप करें, छोटे छोटे बताऊंगी, बहुत आसान से बताऊंगी। और इसके साथ ही लड़कों को, बेटों को भी बताऊंगी। बेटों के विवाह का एक अलग से उनके विवाह में शामिल होने का और उनके एक तरीका करने का बहुत सुंदर सा उपाय है, जिससे उनके विवाह के शीघ्र योग बनेंगे, सुंदर योग बनेंगे, मन चाही पत्नी उनको मिलेगी, मन चाहा जीवन साथी उनको मिलेगा। वो अगर वो उपयोग करते हैं उपाय में, अपना काम करते हैं वो, तो आप देखिए कि उनके विवाह के सुंदर योग कितनी जल्दी बनेंगे। ये एक तरीका मैं अगले वाले video में ज़रूर बताऊंगी बेटों के लिए। और बेटियों के लिए भी कहूँगी कि माँ तुलसी के विवाह में वो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनकी गलतियाँ वो ना करें, बेटे भी ना करें, बेटियाँ भी ना करें। और अगर मान लीजिए माता पिता विवाह में शामिल होते हैं, ये जो मैंने साधारण बातें बताई ये तो माता पिता भी ध्यान रखते हैं तुलसी विवाह में, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको आपको कभी भी नहीं करनी चाहिए, वो गलतियाँ कभी भी नहीं करनी चाहिए तुलसी विवाह में। आपको तुलसी विवाह में क्या चीज़ ऐसी है जो आप अर्पित कर देते हैं तो आपके विवाह की अड़चनें वैसे की वैसे ही बनी रहेंगी, वैसे की वैसे ही नहीं बनी रहेंगी और ज़्यादा बढ़ जाएंगी आपके विवाह की अड़चनें अगर आपने वो चीज़ अर्पित कर दी तो। आपको बिल्कुल भी भूल कर भी बहुत सावचेत होकर याद रखें इस चीज़ को कि शीघ्र विवाह के लिए उपाय करते हुए या पूजा करते हुए तुलसी माँ की कभी भी शालिग्राम जी को वो चीज़ अर्पित ना करें। आपको वो चीज़ बताती हूँ, उससे पहले एक छोटा सा निवेदन करना चाहूँगी कि अगर आप video बहुत प्यार से देखते हैं, बहुत अच्छे से देखते हैं, तो प्लीज़ video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आपको इसी तरह के video लगातार मिलते रहें। नोटिफिकेशन बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे और आप इन उपायों को करके लाभ उठाते रहें, जो कि मेरी दिला इच्छा हमेशा रहती है। बाकी अगला जो चीज़ बताऊंगी आपको वो चीज़ है कि आप शालिग्राम जी को कभी भी जीवन में, चाहे आपका विवाह हो जाए, चाहे अभी विवाह में अड़चने चल रही हैं, भूल कर भी कभी शालिग्राम जी को तुलसी विवाह में चावल कभी भी अर्पित मत करना, भूल कर भी अर्पित मत करना शालिग्राम जी को। देखिए, चावल की खीर माँ लक्ष्मी को अर्पित होती है, उनको पसंद है, उनकी पसंद का भोग है, वो उनको अर्पित किया जाता है। लेकिन विष्णु भगवान को चावल, आप जानते हैं एकादशी के दिन वैसे भी चावल नहीं खाए जाते, कोई भी चावल नहीं खाता है, तो इसलिए चावल भूल कर भी शालिग्राम जी को या विष्णु जी को कभी भी अर्पित ना करें। अगर आप अर्पित भूल से कभी हो गए आपसे तो आपके लिए बहुत मुश्किल होगी, परेशानियां होंगी, विवाह शादी की जितनी भी आप मन्नत मानेंगे वो पूरी नहीं होगी। तो ये छोटी सी चीज़ है जिसको ना करें। बाकी आप सावधानियां बहुत सारी रखें, ध्यान देने योग्य जो मैंने बातें बताई हैं आपको। तो प्लीज़ अगर video आपको अच्छा लगा हो तो video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में जय तुलसी माँ अवश्य लिखें। मैं मिलती हूँ किसी अगले video में, तब तक के लिए thanks for watching.